अस्सलाम welcome back to my YouTube channel. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है migration and navigation in birds. ये बेसिकली chapter 22 है from zoology by Miller and Harley. सबसे पहले हम बात करेंगे migration की। Migration का हम पहले ओवरव्यू देखेंगे। बीस सेंचुरीज पहले अरिस्टोटल ने कहा कि बर्ड्स जो हैं वो माइग्रेट कर जाते हैं ख़ुद को मौसम सरमा की शिद्दत से बचाने के लिए और मौसम गर्मा की शिद्दत दोनों से बचाने के लिए बर्ड्स जो हैं उन एरिया से माइग्रेट कर जाते हैं जहाँ पे टेम्परेचर एक्सट्रीम्स आ जाती हैं। इस बात से पहले इसका ये ख़्याल था कि ऐसा होता है कई मौसमों में कि बर्ड्स गायब हो जाते हैं, ठीक है, स्पेसिफ़िकली विंटर में कुछ बर्ड्स डिसअपेयर हो जाते हैं क्योंकि वो हाइबरनेशन कर लेते हैं, यानी वो डॉर्मेंट स्टेट में चले जाते हैं। और कुछ ऐसे बर्ड्स होते हैं जो किसी दूसरी स्पीशी में ट्रांसम्यूट हो जाते हैं, यानी वो कन्वर्ट हो जाते हैं किसी दूसरी स्पीशीज़ में। ये migration से पहले ना, migration के कॉन्सेप्ट से पहले अरिस्टोटल का ये नज़रिया था, लेकिन अब हमें पता है कि बर्ड्स जो हैं वो विंटर में क्या करते हैं, माइग्रेट कर जाते हैं और कुछ जो हैं शॉर्ट डिस्टेंस migration करते हैं और कुछ लॉन्ग डिस्टेंसेस। मॉडर्न ज़ूलॉजिस्ट जो हैं उनको पता है कि टाइमिंग क्या है migration की, migration स्टार्ट कैसे होनी है, उसका स्टिमुलस कहाँ से आना है और migration के दौरान जो बर्ड्स में चेंजेस आती हैं, फिजियोलॉजिकल चेंजेस, वो सारी मॉडर्न ज़ूलॉजिस्ट जो हैं वो स्टडी करते हैं। इसके अलावा जो migration का रूट है और बर्ड्स को रूट याद कैसे रहता है, इन सारी बातों को मॉडर्न ज़ूलॉजिस्ट जो हैं वो स्टडी करते हैं। ये तो था हमारा migration का ओवरव्यू। अब हमने बात करनी है migration एक्चुअली है क्या। Migration basically periodic round trips हैं। पीरियाडिक का मतलब क्या है कि एक स्पेसिफिक ड्यूरेशन के बाद उन्होंने माइग्रेट करना ही करना है between breeding and non breeding areas. For example आप कह सकते हैं कि अगर बर्ड्स समर में ब्रीड करते हैं तो विंटर में वो नॉन ब्रीडिंग एरियाज़ में चले जाएंगे। बेसिकली माइग्रेशंस जो है ना वो एनुअली हैं। वही बात है ना कि समर में वो एक समर सीज़न में वो एक जगह पे हैं और विंटर में वो माइग्रेट करके दूसरी जगह पे चले गए टेम्परेचर एक्सट्रीम से बचने के लिए। नेस्टिंग एरियाज ज़्यादातर बर्ड्स के लिए नॉर्थ रीजन में है, यानी नॉर्थ रीजन में वो ब्रीडिंग करते हैं और जब उन्होंने अपना विंटर स्पेंड करना होता है तो वो साउथ में चले जाते हैं। Migration जो है ना उन स्पीशीज़ के लिए हमें ज़्यादा अच्छी तरह हम उन स्पीशीज़ में स्टडी कर सकते हैं या कर चुके हैं जो नॉर्थ में रहती हैं, ठीक है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में हैं, क्योंकि सेवेंटी परसेंट अर्थ लैंड जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में है। माइग्रेशंस जो है ना बेसिकली इन्वॉल्व होती हैं ईस्ट वेस्ट मूवमेंट, यानी बर्ड्स जो हैं वो मूव कर सकते हैं ईस्ट टू वेस्ट, ठीक है, और यहाँ फिर एल्टीट्यूड के लिहाज से, एल्टीट्यूड होता है सी लेवल से अबव जितनी बुलंदी है, हाइट जितनी है अबव the sea level.
और migration ज़रूरी क्यों है? वाई migration मतलब बर्ड माइग्रेट क्यों करते हैं, एक जगह पे क्यों नहीं रहते? तो इसका आंसर हमारे पास ये है कि बर्ड्स माइग्रेट इसलिए करते हैं कि उन्होंने क्लाइमेटिक चेंजेस से ख़ुद को बचाना होता है, यानी हार्श विंटर को वो सर्वाइव नहीं कर सकते, तो वो ऐसी जगह पे चले जाते हैं जहाँ पे विंटर कंडीशंस इतनी हार्श नहीं है या वहाँ पे समर चल रहा है, तो वहाँ पे वो अपना टाइम स्पेंड करके वापस आ जाते हैं। इसके अलावा उनको फूड चाहिए होती है, तो फूड उनको विंटर में एक जगह से नहीं मिल रही तो वो माइग्रेट करके दूसरी जगह चले जाते हैं। और स्पेस चाहिए होती है उनको रहने के लिए, शेल्टर चाहिए होता है। अच्छा, बर्ड्स जो है माइग्रेट करते हैं स्पीशीज स्पेसिफिक फिजियोलॉजिकल कंडीशंस में। पहले हमने बात की कि ज़ूलॉजिस्ट जो हैं वो स्टडी करते हैं स्टीमुलाई को, migration के लिए स्टीमुलाई कौन सा चाहिए होता है, तो वो स्टीमुलाई जो है वो स्पीशीज स्पेसिफिक फिजियोलॉजिकल कंडीशंस हो सकती हैं, या फिर इननेट जेनेटिक क्लॉक, यानी जो उनके इनसाइड क्लॉक है ना वो हो सकता है, इन्वायरमेंटल फैक्टर्स हो सकते हैं। इसके अलावा फ़ोटो पीरियड, यानी कह लें कि इनको लाइट कितनी देर तक चाहिए है, वो भी इम्पॉर्टेंट माइग्रेटरी क्यू है। अभी हम फ़ोटो पीरियड की बात करेंगे। ये बेसिकली उन एरियाज़ में ना जहाँ पे कह लें टेम्परे हाई टेम्परेचर जोन्स हैं, वहाँ पे फ़ोटो पीरियड बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, यानी जहाँ पे टेम्परेचर एक्सट्रीम है। अब फ़ोटो पीरियड अगर चेंज होगा तो वो उनको बता देगा बर्ड्स को, जेनेटिकली उनमें ये होती है एबिलिटी कि वो सेंस कर जाते हैं कि सीजनल चेंज आ रहा है, ठीक है। और चेंजिंग फ़ोटो पीरियड क्या करेगा, उनमें गोनेडल डेवलपमेंट स्टार्ट करवा देगा, जिसको हम लेते हैं as a migratory stimuli. Spring में डे लेंथ इंक्रीज़ होगी ना तो क्या होगा, गोनेडल डेवलपमेंट हो जाएगी। और फॉल में क्या होगा, विंटर में डे लेंथ डिक्रीज़ हो रही है तो गोनेडल डेवलपमेंट जो है वो सप्रेस हो जाएगी। ये सारे जो है ना माइग्रेटरी क्यूज़ हैं। इसके अलावा जो चेंजिंग फ़ोटो पीरियड है ना वो बर्ड्स को स्टिमुला स्टिमुलेट कर देता है कि वो फैट डिपॉजिट कर लें, यानी उनको क्यू दे देता है कि अब उन्होंने माइग्रेट करना ही करना है। इसके अलावा और कौन कौन से चीज़ें इन्वॉल्व हैं, anterior lobe of pituitary gland, pineal gland जो है वो भी इन्वॉल्व हैं फ़ोटो पीरियड रिस्पॉन्स में। इसके अलावा जो मैकेनिक्स है migration की, यानी जो मैकेनिज़्म है इसका, वो स्पीशी स्पेसिफिक होता है। हर स्पीशी ने अपने लिहाज से माइग्रेट करना है। कुछ जो हैं वो लॉन्ग डिस्टेंस माइग्रेट करते हैं और वो फैट स्टोर कर लेते हैं अपनी बॉडी में और नॉन स्टॉप जर्नीज में जाते हैं, ठीक है, वो रुकते नहीं हैं। जबकि कुछ ऐसे हैं जो रुक रुक के जाते हैं, वो रेस्ट करते हैं, अपना खाना शाना ले लेते हैं, फीडिंग ले लेते हैं, ठीक है, और फिर वो रेस्ट करके फिर वो फर्दर मूव करते हैं। यानी migration टू टाइप्स की हो गई ना, नॉन स्टॉप और एक स्टॉप, ठीक है। यानी वो माइग्रेशंस जिनमें बर्ड्स जो है नॉन स्टॉप मूव करते हैं और एक जिसमें इंटरवल्स के लिहाज से मूव करते हैं।
इसके अलावा बर्ड्स जो है ना वो थाउजेंड मीटर से ना ज़्यादा एल्टीट्यूड पे ना फ्लाई करते हैं। क्यों? क्यों? ताकि वो टकराएं ना किसी भी टाल ऑब्स्टेकल, यानी रास्ते में जितने भी कह लें कि बिल्डिंग्स वगैरह हो सकती हैं उनसे ना टकराएं। और इनके स्पेसिफिक migration रूट्स होते हैं। अब ज़रा migration को हम रिवाइज़ कर लें। सबसे पहली हमने बात की थी migration एक्चुअली है क्या, पीरियाडिक राउंड ट्रिप्स हैं between breeding and non breeding seasons. अच्छा, उसके बाद migration की अगर हम बात करें तो ये ज़रूरी क्यों है? ताकि क्लाइमेटिक एक्सट्रीम से बचा जा सके, खाना मिल सके बर्ड्स को और शेल्टर मिल सके। उसके बाद हमने migration के लिए क्यूज़ की बात की थी, फिजियोलॉजिकल क्यूज़ होते हैं, ठीक है, जेनेटिक क्लॉक इन्वॉल्व है और इन्वायरमेंटल क्यूज़ हैं। इन्वायरमेंटल फैक्टर्स की अगर हम बात करें तो उसमें फ़ोटो पीरियड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फ़ोटो पीरियड कैसे इन्वॉल्व होता है? क्योंकि ये गोनेडल डेवलपमेंट को इफ़ेक्ट करता है। उसके अलावा अगर हम इनेट यानी जेनेटिक क्लॉक्स की बात करें तो उसमें anterior lobe of pituitary gland और पाइनियल बॉडी जो है वो इन्वॉल्व हैं। देन हमने पढ़ा कि migration टू टाइप्स की हो सकती है, एक जिसमें नॉन स्टॉपेबल जर्नीज होते हैं और दूसरा जिसमें इंटरवल्स के लिहाज से मूव करते हैं बर्ड्स। अब हमने बात करनी है Navigation की। Navigation आप ऐसे समझ लें जैसे पुराने ज़माने में होता था, कबूतर पैगाम लेके जाते थे, तो वो उनको उनका जेनेटिक क्लॉक ऐसा था या उनको सिखाया जाता था कि उन्होंने ना निशानियाँ रखी होती थी रास्ते में, जैसे टॉल बिल्डिंग्स हैं कुछ इस तरह के ना, तो या फिर वो सन के लिहाज से मूव करते थे, कुछ स्टार्स के लिहाज से मूव करते थे, उस तरह की मूवमेंट को हम कहते हैं Navigation. जैसे एंशिएंट इजिप्ट में क्या होता था कि पिजन्स जो हैं वो मैसेज लेके जाते थे, ठीक है। अब Navigation बेसिकली टू टाइप्स की यूज़ करते हैं बर्ड्स। पहली है रूट बेस्ड Navigation. नाम आपको पता चल रहा है कि क्या याद रखेंगे, रास्ता, यानी रास्ते में आने वाले जितने लैंडमार्क्स हैं उनको बर्ड्स जो हैं वो याद रखेंगे सीक्वेंस में, यानी पहले ये बिल्डिंग है फिर ये बिल्डिंग है, ताकि वापसी पे वो उन्हीं सीक्वेंस को रिपीट करते हुए आ सकें, लेकिन रिवर्स सीक्वेंस में, ठीक है। सेकंड हमारे पास जो फॉर्म है Navigation की वो है लोकेशन बेस्ड। पहली थी रूट बेस्ड, अब है लोकेशन बेस्ड। लोकेशन बेस्ड क्या है कि इन्होंने ना जहाँ से अपना सफ़र स्टार्ट करना है ना वहाँ की सारी इन्फॉर्मेशन अपने माइंड में रख लेनी है कि वापस इन्होंने इसी जगह पे वापस आना है, ठीक है। इसमें क्या क्या इन्वॉल्व हो सकता है, सन कंपासिस हैं, सिलेस्टियल क्यूज़ हैं या अर्थ मैग्नेटिक फील्ड। अब हम इन तीनों को सेपरेटली स्टडी करते हैं कि सन कंपासिस क्या हैं, सिलेस्टियल क्यूज़ कौन कौन से हो सकते हैं और अर्थ मैग्नेटिक फील्ड कैसे इन्वॉल्व होती है।
सबसे पहले हम बात करेंगे बर्ड के लेंस की। वो अल्ट्रावायलेट के लिए ट्रांसपेरेंट होते हैं, ठीक है, और इनके फोटो रिसेप्टर्स जो हैं वो यूवी लाइट को रिस्पॉन्ड करते हैं। इसी तरह इनमें इसका फ़ायदा क्या है कि ये क्लाउडी डेज़ में भी नेविगेट कर सकते हैं आसानी से, क्योंकि इनके लेंसेज जो हैं ट्रांसपेरेंट हैं यूवी लाइट के लिए और फोटो रिसेप्टर्स उसको जो है वो रिस्पॉन्ड करते हैं। सो ये सन की हेल्प से मूव कर सकते हैं। इस ओरिएंटेशन को हम क्या कहते हैं? सन कंपासिस। अब बर्ड्स के माइंड में ना एक बात सेट हो चुकी है कि इतने सन जो है वो राइज होता है ईस्ट से, ठीक है, उसके बाद नून में उसने ओवरहेड होना है यानी दरमियान में होना है, और सेट उसने कहाँ पे होना है? वेस्ट में। अब एक एक्सपेरिमेंट किया गया। एक्सपेरिमेंट क्या था कि बर्ड्स को रखा गया लैब में और वहाँ पे ना जो सन का जो इंटरवल था ना, कह लें जो सनराइज़ था, उसको लेट कर दिया गया नेचुरल सनराइज़ से। ठीक हो गया। यानी अगर फॉर एग्जांपल नेचुरली सन पाँच बजे निकल रहा है ना, तो लेबॉर्ट्री में सात बजे उन्होंने सनराइज़ का जो स्टिमुलाई था वो देना शुरू कर दिया। अब जब उन बर्ड्स को भेजा गया ना नेचुरल कंडीशंस में, तो उन्होंने जिस डायरेक्शन में फ़्लाई किया, अपनी तरफ से उन्होंने नॉर्थ समझा, लेकिन एक्चुअली वो नॉर्थ वेस्ट थी। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि बर्ड्स ने जो उनके माइंड में जेनेटिक क्लॉक सेट हो चुका था उसके लिहाज से सनराइज़ लेट था लेबॉर्ट्री कंडीशंस के अकॉर्डिंग। इसके बाद हम बात करेंगे सिलेस्टियल क्यूज़ की। सिलेस्टियल क्यूज़ हमने अभी सन की बात की, वो भी बेसिकली इसी में आ जाता है, लेकिन हम सन के अलावा बात करेंगे। अब इसमें हम बात कर रहे हैं स्टार्स की। अब यहाँ पे भी एक्सपेरिमेंट किया गया। एक्सपेरिमेंट क्या था कि नाइट स्काई जो है ना, प्लांटेरियम एक बनाया गया, उसमें नाइट स्काई बनाया गया, ठीक है, और उसके लिहाज से बर्ड्स की जो Navigation थी उसको चेक किया गया। जब उसमें चेंजेस की गई तो बर्ड की ओरिएंटेशन में भी चेंज आया, यानी स्टार्स का जो है रास्ता वो भी बर्ड्स उसको भी यूज़ करते हैं। इसके बाद हमने बात की थी मैग्नेटिक फील्ड की। तो मैग्नेटिक फील्ड का जो डायरेक्ट एविडेंस है वो तो हमारे पास अभी तक नहीं आया, ठीक है, लेकिन ये कहा जाता है कि अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड जो है वो हेल्प करती है बर्ड्स को मूव करने में। अ, अच्छा, क्या किया गया कि पिजन्स के ना, पिजन्स पे एक एक्सपेरिमेंट किया गया। उस फाइंडिंग में हमें पता चला कि पिजन के हेड और नेक में क्या है कि मैग्नेटिक आयरन प्रेजेंट है, मैग्नेटाइट प्रेजेंट है, ठीक है, लेकिन फिर भी हमें ये पता नहीं चला कि मैग्नेटिक फील्ड हेल्प किस तरह करती है। मैग्नेटिक आयरन बैक्टीरिया में भी प्रेजेंट है, एनिमल टिश्यू में भी प्रेजेंट है, लेकिन उसका Navigation के साथ अभी तक हमें ना कोई स्पेसिफिक कह लें कनेक्शन नहीं पता चल सका। ठीक हो गया। इसके अलावा जो बर्ड के Navigation मैकेनिज्म्स हैं ना वो डिफरेंट होते हैं डिफरेंट सर्कमस्टेंसेस में, और ये भी हो सकता है कि बर्ड्स जो हैं वो कोई स्पेसिफिक अननोन मैकेनिज्म यूज़ करते हों जिसके बारे में भी हमें ना पता हो।